नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Vidhan ka Gyan चैनल पर, जहां हम रेगुलर ऐसे लीगल प्रोविजंस को समझने की कोशिश करते हैं जो आम व्यक्ति के काम में आने वाले होते हैं। इसी क्रम में हमारा आज का वीडियो ऐसे लोगों के लिए बहुत यूजफुल है जिनके पास passport है या जो passport बनवाने के बारे में सोच रहे हैं। Passport की जो प्रोसेस है उसको शुरू से ही एक मुश्किल काम माना जाता रहा है। इसी कारण से लोग अपना passport बनावा बनवाने के लिए एजेंट टाइप के लोगों की हेल्प लेते हैं। काफ़ी एजेंट ऐसे हैं जो आपका passport जल्दी बनवाने के लिए आपसे ऐसे डॉक्यूमेंट या डिक्लेरेशन देने के लिए भी गाइड कर देते हैं जो सही नहीं है, और इसके कारण आपको आगे जाकर काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए वीडियो के ज़रिए मैं ये राय भी आपको देना चाहूँगा कि जब भी आपको अपना passport बनवाना हो या रिन्यू करवाना हो तो आप कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन अपने एप्लीकेशन फॉर्म में ना देवें, नहीं तो आपका passport जब्त या रद्द किया जा सकता है। आज हम ऐसे कुछ ग्राउंड्स यानी परिस्थितियों की बात करेंगे जिनमें passport ऑफिसर को आपका passport जब्त या रद्द करने का अधिकार है। दोस्तों, passport के संबंध में दी passport एक्ट 1967 बना हुआ है, जिसकी सेक्शन 10 के सब क्लोज 3 में बताया हुआ है कि किन-किन परिस्थितियों में passport ऑफिसर आपके passport को जब्त या रद्द कर सकता है। सब क्लोज 3 में कुल 8 परिस्थितियां बताई गई हैं जिनके होने पर passport को रद्द किया जा सकता है। इनमें से सबसे पहली परिस्थिति तो ये है कि अगर passport Authority को ये लगता है कि आप किसी passport के रॉन्गफुल पोजीशन में हैं, यानी आपने किसी passport को गलत तरीके से लिया है, तो उसे रद्द किया जा सकता है। दूसरी परिस्थिति ये है कि यदि आपने passport लेते टाइम किसी इंपॉर्टेंट फैक्ट को छुपाकर या फिर कोई गलत इंफॉर्मेशन देकर उसके आधार पर passport बनवाया है, तो भी Passport Authority को ऐसे passport को जब्त या रद्द करने का अधिकार है। यहाँ एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि काफ़ी लोग बोलते हैं कि passport बनाते टाइम एजेंट ने ही सारा काम किया था, हमने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं भरी। इसके लिए भी प्रोविज़न है, चाहे गलत इन्फॉर्मेशन आपने खुद दी हो या किसी और ने, इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता। सेक्शन 10 के सब क्लोज 3 में तीसरी कंडीशन ये बताई गई है कि अगर passport Authority को ये लगता है कि भारत की संप्रभुता और अखंडता के लिए, देश की सिक्योरिटी के लिए, भारत के मित्र देशों के साथ संबंधों के कारण से या फिर किसी भी अन्य कारण से जनहित में यह जरूरी हो गया है कि किसी व्यक्ति विशेष के passport को जब्त या रद्द किया जाए, तो भी passport को जब्त या रद्द किया जा सकता है।
इसके बाद अगर किसी व्यक्ति का passport जारी होने के बाद भारत के किसी भी कोर्ट ने उस व्यक्ति को ऐसे किसी अपराध का दोषी होना पाया है जो नैतिकता से जुड़ा हुआ है और ऐसे अपराध के लिए उस व्यक्ति को दो साल से ज़्यादा टाइम के लिए जेल की सज़ा दी गई है, तो इस आधार पर भी passport को जब्त या रद्द किया जा सकता है। यही नहीं, किसी व्यक्ति के खिलाफ कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग होने के आधार पर भी अगर Passport Authority को लगे कि उसका passport जब्त किया जाना चाहिए तो उसे किया जा सकता है। क्लॉज थ्री में ही छठी कंडीशन ये बताई गई है कि passport जारी करने में जो टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, अगर उनमें से किसी कंडीशन का वायोलेशन किया गया है तो भी passport को जब्त या रद्द किया जा सकता है। इसके बाद passport ऑफिसर को अगर किसी भी कारण से ये लगता है कि किसी व्यक्ति के passport को जब्त किया जाना चाहिए तो ऐसे व्यक्ति को केंद्र सरकार की मंजूरी से नोटिस दिया जा सकता है। अगर वो passport होल्डर ऐसे नोटिस पर रिस्पॉन्ड नहीं करता या उसकी पालना नहीं करता तो भी passport जब्त या रद्द हो जाएगा। और लास्ट में आठवां ग्राउंड है कि अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ किसी कोर्ट ने उसकी उपस्थिति के लिए समन या वारंट जारी किया हुआ है या उस व्यक्ति के खिलाफ ऐसा कोई ऑर्डर किया है कि वो देश छोड़कर नहीं जा सकेगा, तो भी उसके passport को जब्त या रद्द किया जा सकता है। तो ये आठ ग्राउंड्स हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। passport को cancel करवाने का एक तरीका ये भी है कि passport होल्डर खुद एप्लीकेशन देकर भी अपना passport cancel करवा सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये ग्राउंड्स समझ में आ गए होंगे और आप ये भी समझ गए होंगे कि एजेंट्स की राय पर गलत आधारों पर और गलत जानकारी पर passport बनवाना आपके हित में नहीं होगा। दोस्तों, आपके और भी कोई लीगल सवाल हैं या आप अपने किसी भी लीगल मैटर में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमारे लीगल एक्सपर्ट से बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर WhatsApp या कॉल के ज़रिए कांटेक्ट करना होगा। ऐसी ही जानकारियाँ आपको रेगुलर मिलती रहें, इसके लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए आप हमें हमारे Instagram और Facebook पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।